तो बालकनी से लेकर बगीचे तक गार्डनिंग करिए शौक से और रहिए कुदरत के करीब। Garden's Need Planters घर सजाना हो या नेचर के करीब जाना हो, पहली पसंद फूल और पौधे ही होते हैं। जब लोग हो खास तो गिफ्ट भी हो खास। जिसे आप लाइक करते हैं, उसे अपनों के साथ शेयर करिए। कहते हैं कि मैं इन पेड़ पौधों का खूब ख्याल रखती हूँ। लेकिन सच तो ये है कि ये पेड़ पौधे मेरा ख्याल रखते हैं।
अगर आप एक किसी भी प्लांट को अगर उसने अच्छा पॉट नहीं है तो उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाती है। एक तो जो भी हमारे प्लांटर हैं ये फ्यूचर में सारे के सारे रिसाइकलेबल हैं। अगर आप कभी भी डंप यार्ड देखें या कोई कूड़े वाले को देखें तो कहीं भी प्लांटर या प्लास्टिक की कोई भी ऐसी चीज़ जिसकी कोई वैल्यू हो सकती है, कोई भी हमारे इंडिया में फेंकता नहीं है।
ठीक है। हम्म कितने डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं पूरे इंडिया में हमारे?
ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली हंड्रेड प्लस डिस्ट्रीब्यूटर है और
हंड्रेड। और कितनी नर्सरीज पे हमारे प्रोडक्ट अवेलेबल हैं पूरे इंडिया में?
आ, मेरे हिसाब से तकरीबन दस हज़ार नर्सरी है, पर पाँच हज़ार नर्सरी के ऊपर आपको अवेलेबल हमेशा मिलेगा, आपके घर के पास में भी आपको मिलेगा।
ओके। डिज़ाइंस हमारे पास कितने नंबर्स ऑफ डिज़ाइंस आपने ऐसी क्यूज कितने बनाए?
नंबर ऑफ डिज़ाइन अप्रॉक्सीमेटली 600 प्लस है, कलर है।
जी।
तो एसक्यू की बात करें तो 2000 से ज़्यादा एसक्यू हमारे पास मिलते हैं।
वाह
ये बहुत कॉमन मिथ है कि प्लास्टिक के पॉट के अंदर प्लांट ग्रो नहीं करता। ये बहुत प्राइजेस बहुत मतलब कि रीजनेबल है, प्राइजेस के अंदर आपको दिक्कत नहीं आएगी।
रीजनेबल है।
तो
अब ये वाला जो जिसके ऊपर डिज़ाइन है ये?
तो इसका जो एमआरपी है ये टू थर्टी रुपीज़ का है और इसका जो वो थर्टी परसेंट डिस्काउंट आप कैलकुलेट कर सकते हैं।
Okay। चलिए एक वो जो में है जो जो बोल शेप में है वो क्या है?
जी जी वो उसके उसका जो है उसका जो प्राइस रहेगा वो तकरीबन थ्री हंड्रेड और टू हंड्रेड के आसपास का रहेगा एम आर जी जी
वेरी एलिगेंट, बहुत अच्छा है ये। मुझे कुछ सक्यूलेंट्स लगाने हैं तो इसमें लगा सकते हैं हम लोग।
सेकुलेंट इसमें लगा सकते हैं।
हेलो गौतम जी, कैसे हैं आप?
हेलो सर, एकदम बढ़िया।
Welcome to clap trap.
Hello, thank you sir.
बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और uh, मेरे ख्याल से काफ़ी इग्नोर्ड टॉपिक भी है। आज uh, हम सब प्लांट्स उगाना चाहते हैं और प्लांट्स के ऊपर सबका फोकस है, लेकिन Planters को बहुत ज़्यादा लोग फोकस नहीं करते, राइट?
जी
आपकी कंपनी प्लांट मैन्युफैक्चरिंग में है फॉर कपल ऑफ ईयर्स, उसका एक छोटा सा ब्रीफ देते हैं, फिर हम अपना इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है वो हमारे व्यूअर्स के साथ स्टार्ट करेंगे।
ठीक है।
जी बताइए।
तो तकरीबन हमारी कंपनी जो है, हमारी कंपनी का नाम है Garden's Need.
हम्म
नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में मेरे फादर ने स्टार्ट की थी कंपनी और आज ये कंपनी के तीन प्लांट हैं और मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं।
जी।
तकरीबन हम 500 प्लस एस के यू मतलब नई डिज़ाइन मतलब बनाते हैं हम लोग।
हम्म
अगर एस की बात करें तो 2000 प्लस एस के यूज़ हैं जिसके अंदर आप अलग अलग कलर्स देख सकते हैं।
हम्म
ऑल इंडिया के अंदर 100 प्लस सिटी के अंदर हम ऑलरेडी अवेलेबल हैं और तकरीबन पाँच हज़ार नर्सरियों पे हमारा मटेरियल आपको मिल जाएगा।
वाह, मुझे नहीं लगता इस इससे बड़ा नेटवर्क किसी के पास होगा, है ना?
Thank you sir. बिल्कुल बिल्कुल
इसकी पूरी डिटेल हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, जितने भी सिटीज़ हैं, क्योंकि अब हम स्लोली जाएंगे टेक्निकल साइड की तरफ, इसलिए।
जी,
लेकिन उन लोगों के लिए जो लोग जानना चाहते हैं कि उनका शहर में वो कहाँ पे अवेलेबल है, पूरी सिटीज़ की लिस्ट हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे देंगे और जो नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है वहाँ पे Contact करके आप अपने उस लोकेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। राइट ना सर?
ठीक है ठीक है।
चलिए
कि अगर एक इंसान को अच्छे कपड़े पहना दिए जाए तो ये सेम प्लांटर प्लांट्स के साथ है।
जी।
तो अगर आप एक किसी भी प्लांट को अगर उसने अच्छा पॉट नहीं है तो उसकी वैल्यू जीरो हो जाती है।
हम्म
वहीं पर ही अगर आप अच्छा प्लांटर लगा दें तो उसकी वैल्यू तीन गुना या चार गुना बढ़ जाएगी।
बिल्कुल ठीक बात है,
आप इसका डिस्प्ले अगर देखें तो कोई प्लांट विदाउट पॉट और विद पॉट के अंदर ज़मीन आसमान का फ़र्क आ जाता है। तो उसी तरीके से प्लांटर की बहुत ज़्यादा अहमियत रहती है और किस टाइप के प्लांटर लगाने चाहिए वो भी समझना ज़रूरी है और प्लांटर को यूज़ कैसे करना वो भी समझना ज़रूरी है।
बिल्कुल। जो हम पूरे प्रोसेस में भी समझाएंगे।
यस
आउटडोर इंडोर दोनों Planters अलग अलग होते हैं, दोनों के मटेरियल में फ़र्क होता है या डिज़ाइन को एस्थेटिक्स में फ़र्क होता है?
जी। डिज़ाइन के अंदर इतना फ़र्क नहीं होता, पर मटेरियल में ज़रूर फ़र्क होता है क्योंकि आउटडोर के अंदर ना यूवी रेज रहती हैं, बारिश होती है, टेम्परेचर रहता है, हर एक चीज़ होती है आउटडोर के अंदर।
हम्म
इंडोर में थोड़ा सा एनवायरनमेंट जो है वो ठीक रहता है, तो हम अपने हिसाब से बॉडी के हिसाब से मेंटेन करके चलते हैं।
हम्म
तो आउटडोर के लिए जो प्लांटर होते हैं उसका रॉ मटेरियल उसके बनाने के प्रोसेस अलग होते हैं, जो इंडोर के होते हैं उसके बनाने के प्रोसेस अलग अलग होते हैं, उसको दिखाने का तरीका अलग होता है, उसमें कलर्स अलग होते हैं। तो ये बहुत बड़ा फ़र्क रहता है आउटडोर और इंडोर के अंदर।
राइट। एक और क्वेश्चन है जो मटेरियल को लेके होता है, क्या मटेरियल हम यूज़ करते हैं जो जिस मटेरियल के Planters हैं हमारे?
जी, तो हमारे पास मेनली जो है प्लास्टिक है, तो प्लास्टिक में भी अलग अलग तरीके के मटेरियल आते हैं।
हम्म
तो जैसे एक इंजेक्शन मोल्डिंग होता है, ब्लो मोल्डिंग होता है, रोटो मोल्डिंग होता है, इसके अलावा एफआरपी आता है, मेटल के प्लांटर आते हैं, वुडन आते हैं।
हम्म जी। ओके।
तो ये तकरीबन हम त, सब तरीके के Planters बनाते हैं कि हर एक उसके अंदर हम आपको प्लांटर दे सकें।
जी।
तो जो आउटडोर के अंदर हम यूज़ करते हैं वो करते हैं रोटो मोल्डिंग।
ओके।
तो रोटो मोल्डिंग जो प्लांटर होता है वो मतलब सेम मटेरियल यूज़ करते हैं, जैसे आपका वाटर टैंक बनता है घर का, आपने अगर अपने घर में वाटर टैंक लगा रखा है तो उसके देखेंगे दस साल से आपने लगा के छोड़ दिया, वो वो पड़ा हुआ है, किसी को याद भी नहीं, दस साल पंद्रह साल बीस साल, शायद मेरे घर में पंद्रह साल से ऊपर हो गए, पंद्रह साल पहले घर बनाया था।
हम्म
तो वो ही रॉ मटेरियल हम यूज़ करते हैं, वही प्रोसेस यूज़ करते हैं रोटो मोल्डिंग के अंदर।
जी। अच्छा।
उसमें एक अच्छा एक चीज़ और होती है कि उसके अंदर हम मार्बल इफेक्ट देते हैं, जो आपका दिखता है घर के अंदर लगा हुआ है तो ऐसा लगेगा कि वो मार्बल का है, वो पर प्लास्टिक का होता है।
हम्म
तो जो भी हमारे प्लांटर हैं ये फ्यूचर में सारे के सारे रिसाइकलेबल हैं। अगर आप कभी भी डंप यार्ड देखें या कोई कूड़े वाले को देखें तो कहीं भी प्लांटर या प्लास्टिक की कोई भी ऐसी चीज़ जिसकी कोई वैल्यू हो सकती है, कोई भी हमारे इंडिया में फेंकता नहीं है, ठीक है, वो सारी रीसेल होती है।
ठीक है। हम्म जी।
कबाड़ी का एक सिस्टम बना हुआ है, कबाड़ी परचेज करते हैं, उसको कटिंग करते हैं, रिसाइकल होकर दोबारा से आ जाता है। तो और हमारी कंपनी भी तकरीबन एक लाख किलो प्लांट मतलब कि प्लास्टिक के ऐसा वेस्ट लेकर के Planters बनाती है।
ठीक है।
तो हम भी बहुत सारा रिसाइकिल मटेरियल यूज़ करते हैं Planters को बनाने के लिए।
ओके। वाह।
और साथ साथ में सारी रिसाइकल है रिसाइकलेबल है।
ऑलराइट
तो फ्यूचर में इस इस प्लांटर को मैं कहूँगा कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, क्योंकि आप इसको फिर वापस काट के 10 साल के बाद दोबारा से नया कोई प्रोडक्ट बना सकते हैं।
हम्म हम्म Right गुड
पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे हमने पूरी रेंज तो नहीं लगा पाए क्योंकि ये डिस्प्ले सेंटर नहीं है मतलब कि ये एक्सपीरियंस सेंटर है। तो पर हमने कुछ अच्छे प्रोडक्ट जो हैं हमारे, हमने यहाँ पे डिस्प्ले किए हैं।
हम्म
तो अगर हम ये बात करें जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ब्लो मोल्डिंग के प्रोडक्ट हैं तो ये जो डिज़ाइन होता है, जो ये टेक्सचर आता है, ये मतलब कि ब्लो मोल्डिंग का रहता है, इसकी लाइफ भी हमारे किसी भी प्रोडक्ट की लाइफ जो है वो पाँच से सात साल से कम नहीं है।
हम्म जी।
और जो भी कलर हम यूज़ करते हैं वो एक तो एनवायरनमेंट फ्रेंडली होते हैं, वो कलर्स ख़राब नहीं होते, केमिकल नहीं होता।
हम्म
दूसरा वो कलर्स की लाइफ जो है ना वो बाकी Planters से बहुत अच्छी होती है।
जी।
मतलब उसकी लाइफ ऐसा है कि जब आप उसको लगाएंगे आउटडोर के अंदर तो वो लाइफ धीरे धीरे करके कम होगी, तो चार से पाँच साल वो कलर स्टे करते हैं।
हम्म बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि हम अगर मैं प्लांटर लेने जा रहा हूँ अपने घर के लिए तो कहाँ से वो प्रोसेस स्टार्ट होता है? सबसे पहली चीज़ दिमाग में क्या आनी चाहिए?
आ, सबसे पहले तो ये आना चाहिए कि कहाँ पे आपने प्लांटर को लगाना है, यानी कि इंडोर लगाना है या आउटडोर लगाना है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम जो प्लांटर खरीद रहे हैं कि वो आउटडोर में चल पाएगा नहीं चल पाएगा या इंडोर में चल पाएगा नहीं चल पाएगा।
ठीक है। ठीक है।
तो सबसे बेसिक स्टार्ट होता है यहाँ से। उसके बाद हमारे को देखना चाहिए कि क्या साइज़ है, मतलब कि उसका प्रोडक्ट का साइज़ क्या होना चाहिए, ठीक है।
हम्म मतलब आप क्या प्लांट की ग्रोथ देख रहे हैं?
तो हाँ, ऑलरेडी आप अगर, अगर वो प्लांट मतलब कि आपने 10 इंची में लगा रखा है तो आपको 12 इंची या 14 इंची का पॉट खरीदना चाहिए नेक्स्ट, क्योंकि अगले 2-3 साल वो चले, ठीक है।
कितना बड़ा आपको प्लांट लगाना है? ठीक है।
क्योंकि रूट्स ग्रो करेंगी तो आपको जब भी चेंज करना है तो दो नंबर आगे करना है। अगर 10 इंची का है तो 12 इंची, 12 इंची का तो 14 इंची, मतलब कि तो थोड़ा सा बड़ा प्लांटर यूज आपको चूज करना चाहिए।
राइट ठीक है।
उसके बाद हम कलर्स की बात करते हैं।
हम्म।
तो आपको जो कलर्स यूज करने चाहिए वो मतलब कि बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर यूज नहीं करने चाहिए। अगर आप देखें तो हमने यहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर नहीं, नहीं लगा रखे, क्योंकि जब आप ब्राइट कलर यूज करते हैं ना तो प्लांट की वैल्यू कम हो जाती है, प्लांटर की वैल्यू बढ़ जाती है।
जी। हम्म हम्म।
फोकस सारा का सारा प्लांटर की तरफ चला जाता है, ना कि प्लांट की तरफ। तो हमारे को
ये हम लोग अक्सर वीडियोस में कहते रहे कि जनरली लोग ऐसा मिस्टेक करते हैं, स्पेशली जो सेरामिक पॉट्स खरीदते हैं उनका पूरा फोकस ये होता है कि बहुत ज़्यादा उसके ऊपर there should be lot of patterns and designs और वो प्लांट दिखता ही नहीं है।
जी।
राइट एक टिप और है हमारी तरफ से, हालांकि nothing to do with planters, लेकिन जो प्लांट का साइज है हमें हमेशा आपके प्लांटर से थोड़ा बड़ा होना चाहिए।
यस
बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बहुत बड़े बड़े Planters में छोटे छोटे पौधे लगाते हैं, वो अच्छे नहीं दिखते।
जी जी।
अब हम बात करेंगे इनकी। White is my favourite all time. ये जो पूरा का पूरा इंडोर है आउटडोर है?
आ, इसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, ये इंडोर आउटडोर, मतलब कि जो चीज़ प्रोडक्ट आउटडोर में यूज़ हो सकती है तो इंडोर में तो बहुत ही अच्छे तरीके से यूज हो सकती है।
हाँ हाँ।
तो मतलब इसमें आपकी चॉइस है कि आप कहाँ यूज़ करें। पर मैं आपको आगे एफआरपी की रेंज दिखाऊंगा तो वो एफआरपी की जो रेंज है वो स्पेशली इंडोर के लिए है, क्योंकि जब आप उस पर हम जो पेंट करते हैं वो आउटडोर के हिसाब से है, पर तीन चार साल के अंदर आपको रीपेंट करने की जरूरत पड़ेगी।
हम्म Right. अच्छा। चलिए।
इन प्रोडक्ट के अंदर आपको क्योंकि पेंट नहीं है, ये ऑलरेडी प्लास्टिक से मेड है, तो आपको वैसी जरूरत नहीं पड़ती।
हम्म ठीक है, डन, ओके।
तो वो भी दिखाता हूँ।
प्लांट की प्लेसमेंट डिसाइड हो गई, उसके बाद में उसका साइज़ हमने डिटरमाइन कर लिया कि हमारा क्या साइज़ होगा। उसके बाद में फिनिश की बात करेंगे। आज इतने सारे Planters हैं और अलग अलग फिनिश में अवेलेबल हैं। जैसे आप देख रहे हैं ऊपर काफ़ी थिक पैटर्न्स हैं, फिर मार्बल फिनिश में है, फिर हम लोग ऑफकोर्स इनके बारे में भी बात करेंगे। तो फिनिश का डिटर्मिनेशन कैसे होता है कि आपको क्या फिनिश लेना चाहिए?
आ, ये तो चॉइस है जो कस्टमर खरीदना चाह रहा है उससे कहाँ लगाना है।
हम्म
पर मतलब इसके अंदर हम टेक्सचर फिनिश देते हैं जैसे इसके ऊपर टेक्सचर है हल्का सा या ग्लॉसी फिनिश है।
जी। अच्छा।
आ, इसके अलावा मतलब कि अलग अलग टेक्सचर आते हैं तो किसी पे हमने फ्लावर डिज़ाइन दिया या ये फेस की शेप का है तो और ये लगाना कहाँ है?
हम्म। हम्म हम्म
मतलब कि अगर आप स्टेयर्स पे लगाना चाह रहे हैं तो आपको स्क्वेयर का डिज़ाइन लेना चाहिए। अगर आप बैल्कनी में लगाना चाह रहे हैं विंडो साइड में लगाना चाहिए तो आपको रेक्टेंगुलर लेना चाहिए।
अच्छा। ऑलराइट
या अगर आपको नीचे रखना है तो आपको राउंड के पॉट यूज़ करने चाहिए। तो ये किस कॉर्नर में किस जगह पे लगा रहे हैं तो आपको साइज़ के साथ शेप और उसके टेक्सचर के ऊपर भी बहुत ज़्यादा मतलब कि ज़रूरत है कि अगर अच्छी तरीके से देखेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा आपका वो वो कॉर्नर जो है बहुत सुंदर लगेगा।
बिल्कुल। एक दो कॉमन मिस्टेक्स हैं जो हमने नोटिस की है, आप बताइए कि जो हम सोच रहे हैं वो सही है कि गलत। छोटे साइज़ के Planters फ्लोर पे अपनी विजिबिलिटी खो देते हैं, उनको काउंटर टॉप पे रखना चाहिए, जैसे ये कि फेसेस हैं।
जी।
अगर आप इनको कंसोल पे या अपने वर्क स्टेशन पे रखेंगे तो ये ज़्यादा अच्छे दिखते हैं, राइट ना?
जी जी। तो अगर आप अगर हम बात करें जो फ्लोर पे रखने चाहिए मिनिमम साइज़ टेन इंचेस का होना चाहिए मिनिमम।
जी।
और उससे जितने भी छोटे हैं आपको टेबल टॉप के ऊपर रखने चाहिए या किसी एक कॉर्नर पे शेल्फ के ऊपर रखने चाहिए।
चलिए।
और जो क्योंकि जो दस इंची का रहता है वो उसको आप ऊपर नहीं रख सकते उसका वेट ज़्यादा होता है।
हम्म।
और जो छोटे प्लांटर होते हैं नीचे नज़र ही नहीं आएँगे वो बिल्कुल ही आपको ऐसा लगेगा कि लॉस्ट हो जाएंगे बिल्कुल।
लॉस्ट हो जाएंगे। ओके, अब हम थोड़ा सा आइडिया Planters के बारे में देते हैं। ये आउटडोर के हैं, बड़े Planters के लिए हैं, आउटडोर में लगते हैं, जो बड़े ग्रोथ चाहिए जिनमें।
जी जी जी।
ये क्या रेंज के होंगे अभी?
आ, जो जो इसका प्राइस है वो एमआरपी हमारे हर प्रोडक्ट के ऊपर एमआरपी रहता है तो इसका एमआरपी जो है तकरीबन फोर्टी फोर हंड्रेड रुपीज़ का है।
हम्म।
और ये जो Kirti Nagar का हमने जो एक्सपीरियंस सेंटर बनाया है तो आप एक्सपीरियंस के लिए जब आप यहाँ पे आएंगे तो हम थर्टी परसेंट डिस्काउंट आपको देंगे यहाँ पर।
अच्छा, जो आप एमआरपी बता रहे हैं उसके ऊपर आपको थर्टी परसेंट और ऑफ मिलेगा, राइट?
Plus yes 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 तो ये ये फोर थाउजेंड रुपीज़ का है इसमें बॉटम ट्रे भी साथ में आ रही है इसमें तीन अलग अलग साइजेस हैं।
इसका क्या प्राइस रेंज है सर? अच्छा।
अगर आप देखें तो यहाँ पे तीनों साइजेस यहाँ पे पड़े हुए हैं।
हम्म हम्म।
और इसमें हाँ इसमें पांच आपको अलग अलग कलर मिलते हैं वाइट ग्रे सैंडस्टोन सैंडस्टोन में दो कलर हैं ग्रे में दो कलर हैं तो टोटल पांच कलर होते हैं जो सबसे ज़्यादा अभी मतलब कि चल रहे हैं इंडिया के अंदर।
जी, कलर्स भी अलग अलग है। हम्म ठीक है।
और मतलब ये कलर बहुत नेचुरल लुक देते हैं आपको।
ओके, राइट। तो ये आपने बताया फोर थाउजेंड, और ये वाला इससे थोड़ा छोटा जो है ये क्या रेंज का होगा?
इसका जो एमआरपी है तकरीबन ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ का है और थर्टी परसेंट डिस्काउंट ऑलमोस्ट आपको हर एक प्रोडक्ट के ऊपर मिलेगा जो यहाँ पे अवेलेबल है।
ओके, राइट।
तो
और ये ह्यूमन फेसेस क्या रहेगा?
ह्यूमन फेसेस इसका जो एमआरपी है तकरीबन टू फिफ्टी रुपीज़ का है।
ओके, ठीक है, रीजनेबल है।
हाँ तो प्राइजेस बहुत मतलब कि रीजनेबल है प्राइजेस के अंदर आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो
अब ये वाला जो जिसके ऊपर डिज़ाइन है ये
तो इसका जो एमआरपी है ये टू थर्टी रुपीज़ का है और इसका जो वो थर्टी परसेंट डिस्काउंट आप कैलकुलेट कर सकते हैं।
Okay। चलिए, एक वो जो बाउल शेप में है, जो जो बोल शेप में है, वो क्या है?
जी जी। और उसके उसका जो है उसका जो प्राइस रहेगा वो तकरीबन थ्री हंड्रेड और टू हंड्रेड के आसपास का रहेगा एमआरपी। ये सब मैं आपको एमआरपी ही बताऊंगा।
चलिए, हम किसी को टीम में से कहेंगे प्लीज़ आप एक हमें उतार के दिखा दें वो, तब तक हम इसका प्राइस बताते हैं।
एक एक बार एक बार निखिल जी प्लीज़ आप उतार दीजिए।
ये ये बेसिकली उन लोगों के लिए जैसे जेट प्लांट है या या अच्छा लोटस के लिए।
नहीं ये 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 लोटस ग्रो करने के लिए इसका नाम भी हमने जो रखा है लोटस पॉट रखा है। इसके अंदर हमारे पास तकरीबन पांच साइजेस हैं और ये भी रोटो मोल्डिंग से बना है।
हाँ हाँ
रोटो मोल्डिंग के प्रोडक्ट थोड़े से महंगे रहते हैं क्योंकि इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग रहती है वो बहुत कम रहती है।
हाँ हाँ अच्छा।
तकरीबन एक से डेढ़ घंटे में एक ही प्रोडक्ट बनता है, एक पीस बनता है।
हाँ हाँ
और ये जो बाकी प्रोडक्ट है तकरीबन एक घंटे के अंदर अप्रॉक्सीमेटली पचास साठ पीस बनते हैं। तो ये ये बहुत मैटर करता है कि कितने पीस बन रहे हैं।
ठीक है। This is very elegant, बहुत अच्छा है ये।
जी जी।
मुझे कुछ सक्यूलेंट्स लगाने हैं तो इसमें लगा सकते हैं हम लोग।
सेकुलेंट्स इसमें लगा सकते हैं।
ओके,
सेकुलेंट्स आपको छोटे छोटे पॉट भी हमारे पास बहुत बड़ी रेंज है, उसमें भी लगा सकते हैं।
क्योंकि सक्यूलेंट्स को बहुत ज़्यादा सॉइल की ज़रूरत नहीं होती है और जितने इनमें वाटर रिटेंशन भी नहीं होना चाहिए, तो उसके लिए हम क्या प्रोविजन देते हैं?
यस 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 ना तो इस, तो इसके लिए जैसे आप अगर देखें तो इसके अंदर हमने होल का नया नीचे नीचे दे रखा है, तो आप उसको कुछ नहीं करना, इस वाले के लिए ज़रूरत नहीं है।
अच्छा, आपको अलग से कुछ कर, करने की ज़रूरत नहीं।
तो आप यहाँ पे होल है, यहाँ पे हमने एयर इनलेट भी दे रखा है कि ताकि पानी आराम से बाहर जा सके और अंदर आ सके।
अच्छा। हम्म।
मैक्सिमम हमारे सारे प्रोडक्ट के अंदर आपको ये इनलेट मिलेगा।
ओके।
आ, हमने बहुत स्टडी करते हैं जब प्लांटर का डिज़ाइन करते हैं ताकि क्लाइंट को बहुत ज़्यादा काम ना करना पड़े, ऑटोमेटिकली प्लांटर अपना काम करे।
हम्म हम्म। ठीक है।
तो बहुत सारे हमारे प्रोडक्ट ऐसे भी हैं जहाँ पे पानी की कमी रहती है, तो उसमें वाटर मतलब कि रखने की जगह हमने बना रखी है।
हम्म हम्म।
तो अगर दो दिन अगर आपने पानी नहीं डाला प्लांट के अंदर तो मरेगा नहीं, वो होल्ड करेगा उसको।
अच्छा, वो वो होल्ड करना होगा उसका, मतलब ट्रे में होता है वो, आगे है वो, हम देखेंगे वो।
नहीं, उसके अंदर ही हमने स्पेस दे रखा है। मैं आपको दिखाता हूँ उसके अंदर वो वो प्रोडक्ट दिखाता
चलिए ठीक है, तब तक हम कुछ यहाँ के जो रखे हुए इनके प्राइस भी बता देते हैं। ये क्या रेंज में होंगे सर? ये वाले, ये वाला जैसे प्लेन है, ये बहुत अच्छा है, ये क्या प्राइस रेंज में?
हूँ। हाँ, ये ये जो ये इसका प्राइस रेंज है थ्री थर्टी रुपीज़ का ये वाला इसका प्राइस है।
That's all. तो sir <laughs> I don't think there is any direct competition with the street street vendors.
यस। नहीं देखो जो हमारी क्वालिटी है, अगर
मतलब प्राइस के हिसाब से देखें तो you are almost at par और maybe cheaper than them.
हाँ प्राइसिंग हमेशा मैटर करती है क्वालिटी के ऊपर। और हमने हमेशा हमारा एक ही फंडा है कि आप अच्छी प्राइसिंग अच्छी क्वालिटी कस्टमर को दें।
हम्म
आ, हमारा जो रिप्लेसमेंट का रेशियो बहुत ही कम है, यानी कि हमने अपनी क्वालिटी पे इतना अच्छा काम किया है कि कभी भी हमारे पास रिप्लेसमेंट नहीं आती, point two five percent replacement रहता ही।
जी ठीक है, डन।
तो प्राइस के साथ साथ मैं आपको ये भी कहूँगा कि क्वालिटी पे भी पूरा काम किया गया है।
हम्म
तो प्राइस बहुत कॉम्पिटिटिव मिलेंगे आपको, बहुत अच्छे मिलेंगे और उसी प्राइस के अंदर आप कर सकते हैं।
हम्म हम्म Right.
और ये जो ये जो आप रेंज देख रहे हैं ये एफआरपी की रेंज है, मैं आपको इसको दिखाऊंगा। ये थोड़ी सी ये हैंडमेड होती है, मतलब ये एक एक लेयर करके, तो तीन लेयर के अंदर अलग अलग तरीके से काम करते हैं।
जी। हम्म हम्म
अगर मैं इस वाले पॉट की बात करूँ तो तीन लेयर अलग अलग की, फिर दो बार पेंट की लेयर की, अंदर से पेंट किया, तो इसमें हाथ का बहुत काम होता है।
अच्छा।
एक पॉट बनाने में तकरीबन एक आदमी को एक दिन पूरा लग जाता है।
Okay.
और इसका जो एमआरपी देखेंगे तो ये इसका जो शेप है ये थोड़ा सा मून टाइप का शेप है, कट मून की टाइप का, और इसका ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ का एमआरपी है और ये एफआरपी का बना हुआ है।
राइट ओके इसको ऑल राइट मेरे ख्याल से ये जैसे अपना स्पाइडर ग्रास होती है फर्न प्लांट्स हैं वो लगा सकते हैं फर्न अच्छा दिखेगा।
यस, फन फन प्लांट इसमें बहुत सुंदर लगता है, इसमें बहुत सुंदर लगता है, जब आप देखेंगे तो बहुत सुंदर लगता है।
ओके जितने भी लेंथ में ज़्यादा होते हैं देखिए प्लांट की अपनी नेचर होती है उसके बारे में भी सर थोड़ा सा आप गाइडेंस देते हैं।
जी जी
जैसे फेडर फिग है उसको लेंथ ज़्यादा चाहिए और जेड है उसको स्प्रेड ज़्यादा चाहिए सकुलेंस को सॉइल कम चाहिए तो प्लांट्स की नॉलेज भी होना थोड़ा सा ज़रूरी है राइट ना?
जी स्प्रेड चाहिए जी बिल्कुल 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 उसी हिसाब से आपको अपने प्लांटर को चूज करना चाहिए।
उस हिसाब से अपने Planters को चाहिए। Right for example this one इसमें आप देख रहे हैं तो ये पाम एंड जितने भी ये ट्रैवलर पाम्स हैं बॉटल पाम है ये सब आप इसमें लगा सकते हैं ना हिल्टन पाम है।
जी जी यस यस क्योंकि इसकी हाइट जो है ना, इसकी थोड़ी हाइट नॉर्मल प्लांटर से थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी है और इसमें हाइटेड प्लांट ही अच्छा लगेगा।
हम्म। अच्छा लगेगा।
यस जी
ठीक है डन और जैसे सीक्वेंस में लगाने का कल्चर है जैसे ये वाले Planters हैं इनमें आप सीजन फ्लावर लगाते हैं तो पूरे सीक्वेंस में लगाते हैं।
हम्म जी बिल्कुल सीक्रेट
बहुत सारे लोग मिस्टेक ये भी करते हैं कि एक ही प्लांटर लेते हैं।
जी
मैं हमेशा हमेशा हम रेकमेंड करते हैं कि आप सीक्वेंस में लें। दस बारह एक साथ लगे होते हैं रो में तो अच्छे दिखते हैं।
सीक्वेंस जी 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 जी
जैसे आपने देखा हो नर्सरी में भी ऐसी होता है कि Planters आप खरीदते हैं जब तो वो पूरा एक बेड बना के रखते हैं फ्लावर्स का।
जी बिल्कुल
बीट मैरी गोल्ड और गुलदाउदी और और even gerbera and they look good together हम लोग क्या मिस्टेक करते हैं जाते हैं वहाँ से एक प्लांट खरीदते हैं ले आते हैं उसको वो एक ब्यूटी नहीं देगा।
यस ji yes बिल्कुल बिल्कुल।
Planters के साथ भी वैसे ही होता है।
तो बिल्कुल प्लांटर के साथ है। जब आप आप अगर आप नीचे भी देखेंगे तो हमने एक प्लांटर, क्योंकि ये एक्सपीरियंस सेंटर है इसमें तो दिखाना मुश्किल था, पर जब एक ही तरह के प्लांटर आप पाँच सात दस पीस एक साथ रखें, एक ही कलर रखें, तो उसकी जो लुक आएगी वो अपने आप में एक एक अलग ही उसके अंदर आपको एटमॉस्फेयर क्रिएट करेगा और बहुत अच्छा लगेगा।
हम्म हम्म बिल्कुल। चलिए कुछ अब हम और डिज़ाइन दिखाएँ और प्राइस की बात करेंगे।
जी
ये जैसे
जी तो जैसे ये ये जो है मेटल प्लांटर है, इसके अंदर तकरीबन पंद्रह कलर हमारे आते हैं और अलग डिज़ाइन है।
हम्म हम्म
ये मेटल का पॉट है और इसका जो एमआरपी है वो फोर फिफ्टी रुपीज़ का है और इसके ऊपर सारा हाथ से ये आ, काम किया गया है इसके ऊपर।
ठीक है। हम्म लेकिन इसमें डायरेक्ट प्लांट उगा सकते हैं?
आ, नहीं, इस वाले में डायरेक्ट नहीं उगा सकते। इसके अंदर हम प्लास्टिक का दूसरा पॉट देते हैं जो आप इसके अंदर रख दें और इसको टाइम टू टाइम क्लीन कर दें तो बहुत ईजी होता है।
हम्म जैसे ये है।
हाँ, जैसे ये है ना, इससे छोटा प्लांटर आता है जो आप नज़र ही नहीं आएगा, वो सिर्फ वैसे होगा।
हम्म अच्छा डन।
बाकी
प्लास्टिक के अंदर ग्रोथ को लेके भी लोगों के कंसर्न होते हैं। उनको लगता है कि रूट्स का ब्रीदिंग एक फिनोमेना होता है रूट्स का। तो
आप ये ये लोगों का कहना है, पर अगर आप देखें पूरे वर्ल्ड वाइड के अंदर अब 99% प्लास्टिक के अंदर ही प्लांटर लगाए जा रहे हैं, प्लांट लगाए जा रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
उसका एक रीज़न भी है, अगर आप सही तरीके से प्लास्टिक प्लांटर को नहीं, पॉट को नहीं लगाएंगे, प्लांट को नहीं लगाएंगे, यहाँ से कट कर लेते हैं एक बार, ठीक है।
जी जी।
दोबारा, ये बहुत कॉमन मिथ है कि प्लास्टिक के पॉट के अंदर प्लांट ग्रो नहीं करता। ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता था, खासकर कोविड से पहले तो बहुत ही कॉमन था कि ये सर इसके अंदर तो प्लांट ग्रो ही नहीं किया मेरा, ये ऐसा। तो इसको हमें बहुत फोकस मतलब अच्छे तरीके से देखना है कि जब हमने प्लांट लगाया किस तरीके से प्लास्टिक के पॉट में, क्योंकि आप जब भी प्लांट लगाते हैं तो हम लोग मेन क्या करते हैं ना, इसके अंदर होल नहीं देते, क्योंकि आप इसके अंदर कई बार लोग जो है इसके अंदर मिट्टी के पौधे रख लेते हैं, कुछ कर लेते हैं, इसलिए होल नहीं देते, इसको कवर की तरह भी यूज़ करते हैं।
हम्म
तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसके अंदर अच्छे तरीके से होल हो, पानी जो आपने डाला है वो ज़रूर बाहर निकले, क्योंकि जैसे हम ब्रीदिंग करते हैं ऐसे प्लांट भी ब्रीदिंग करता है अपने रूट से। और जब वो रूट को अगर पानी पूरा भरा रह गया तो वो तीन से चार दिन के अंदर मुरझा जाएगा, मर जाएगा, तो एक्सेस वाटर हो जाता है, क्योंकि इसका पानी इस साइड से बाहर नहीं निकलता। ये आपको ध्यान रखने की जरूरत है। तो जब भी आप प्लांट लगाएंगे किसी भी प्लास्टिक पॉट में तो उसमें होल्ड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ग्रो होते हैं।
बिल्कुल।
अगर आप पूरे वर्ल्ड वाइड में देखेंगे तो 99% आज की डेट में प्लांट प्लास्टिक के पॉट में ही ग्रो हो रहे हैं, बस उसको लगाने का तरीका सही होना चाहिए।
ऑलराइट, एक दो क्विक टिप्स हैं वो भी दे दें लगे आता।
जी।
I know it has got nothing to do with planters, लेकिन जब भी आप प्लांट खरीद रहे हैं तो एक तो प्लांट का नेचर समझ लें कि कैक्टस एंड सकुलेंट्स को बिल्कुल पानी नहीं चाहिए, तो उनकी सॉइल जो है वैसी हो ताकि वो रिटेन ना करे।
हम्म। जी। यस।
प्लांटर भी वो हो जो वाटर रिटेन ना करे।
जी।
कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जैसे रिबन ग्रास है, फर्न है, इनको कांस्टेंट पानी चाहिए। बर्ड ऑफ पैराडाइज को बहुत पानी चाहिए, तो आपको काफ़ी रेगुलर बेसिस पे पानी देना है।
जी। बहुत बड़ा
Soil plays an important role. कुछ सॉइल की टेंडेंसी होती है जो सॉइल वाटर एब्जॉर्बेंट होते हैं, कुछ सॉइल ऐसे होते हैं जैसे कोको पीट है, उसमें वाटर एब्जॉर्बेंट नहीं होते।
जी। जी। जी।
तो आप प्लांट का नेचर से, मैंने ऑर्किड लगाया हुआ है मेरे घर में सर, उसमें मैंने सॉइल नहीं डाला, उसको प्योर कोको पीट में डाला है, उगाया है, एंड फैंटास्टिक ग्रोथ है उसकी।
हाँ। जी।
और प्लांटर का देखिए उसके अंदर, sorry I am so sorry, आप कुछ कह रहे थे सर, ऑर्किड का जो प्लांटर है उसमें छत्तीस होल हैं ऑल ओवर द पूरे में।
ऑर्किड नो प्रॉब्लम, नहीं नहीं नहीं। जी। जी।
अगर आप देखें, मतलब मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो यहाँ पे पूरे में होल्स हैं उसमें, ऐसे ऐसे ऐसे, क्योंकि एयर रूट्स बहुत ग्रो करती हैं ऑर्किड में।
जी। जी जी। बिल्कुल।
तो ये इट वाज वंडरफुल, मतलब इट्स अ वास्ट टॉपिक.
बिल्कुल, तो मैं वही आपका बिल्कुल बिल्कुल सही है कि हर प्लांटर को भी मतलब कि प्लांटर को आपका चूज करना है कि प्लांट कौन सा लगा रहे हैं। तो अगर ऑर्किड आप इस साल प्लांट में लगाएंगे शायद वो तीन चार दिन तक ही नहीं के अंदर ही मर जाएगा, क्योंकि उसकी रूट्स को बहुत ज़्यादा एयर चाहिए।
हम्म बिल्कुल।
और प्लांटर चूज करते वक्त भी किसमें होल कम है किसमें ज़्यादा है, क्योंकि आपने प्लांट कौन सा लगाया, सेकुलेंट लगाए तो आपको पानी की ज़रूरत ही नहीं है। तो वो अगर आपने पानी डाला पंद्रह दिन में एक बार डालना है और वो भी पूरा ड्रेन हो जाए, नीचे निकल जाए, मतलब उसमें रुकना नहीं चाहिए।
बिल्कुल। राइट, ठीक है,
तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि आप जब प्लांटर यूज़ मतलब कि लें तो वो चेक कीजिए कि कौन सा प्लांट इसमें आप डालने वाले
राइट। CLAP TRAP की हिस्ट्री का सबसे इंटरेस्टिंग वीडियो है ये।
हैं। Thank you sir, thank you, thank you.
<laughs> अभी हम आगे बात करेंगे, शेप्स की बात करेंगे, साइज की बात करेंगे।
Ji ji ji
कुछ शेप्स नीचे से पतले होते हैं, ऊपर से ब्रॉड होते हैं, कुछ ऊपर से ब्रॉड होते हैं, नीचे से स्लीक होते हैं, इस बारे में हम बात करेंगे, राइट।
जी जी जी
चलिए, और अब हम देखेंगे बड़े साइज के। For example these ones, corporate areas में, कॉर्पोरेट पार्क में बहुत ज़्यादा पॉपुलर डिजाइन हैं, साइजेस भी पॉपुलर हैं ये।
जी जी। अगर आप दिल्ली के अंदर आते हैं तो दिल्ली के अंदर रोड साइड में देखेंगे, अक्षरधाम के फ्लाईओवर पे देखेंगे तो जितने भी प्लांटर लगे हैं वो Garden's Need कंपनी के लगे हैं।
जी हम्म
तकरीबन हमने अभी जी ट्वेंटी में भी पचास हज़ार से ऊपर प्लांटर और गवर्नमेंट को दिए, और वो पूरे अगर आप देखें तो उसमें भी प्लांट अच्छे सक्सेसफुल चल रहे हैं।
बिल्कुल।
तो ये जो प्लांटर हैं मतलब कि कॉर्पोरेट के अंदर बहुत अच्छे तरीके से बाहर का एरिया सजाने में यूज़ होते हैं और मतलब कि गवर्नमेंट भी इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट करती है।
प्रमोट करती है। In fact prime minister Narendra Modi जी की का तो मुझे नहीं पता। I remember chief minister of Haryana, उन्होंने एक अपना एक डिपार्टमेंट बनाया है जिसमें वो यंग को, यूथ, यंग लोगों को प्रमोट कर रहे हैं कि आप अपना खुद का एक नर्सरी डेवलप करें।
जी। जी जी जी।
इनफैक्ट उसके लिए लोन्स भी दिए जा रहे हैं, राइट?
लोन्स भी दिए जाएँगे। बिल्कुल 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 सही है, बिल्कुल बिल्कुल सही बिल्कुल सही है।
मेरी इन्फॉर्मेशन ठीक है ना? एक हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ही अलग से बनाया जा रहा है। इनफैक्ट आप यूट्यूब पर भी देखें तो बहुत सारे ऐड आ रहे हैं जिसमें कहा जा रहा है कि अगर आपके पास थोड़ी सी भी जगह है तो प्रोपोगेट करके आप नर्सरी बना सकते हैं अपनी, वहाँ पे ये Planters आप रख सकते हैं, राइट ना सर?
यस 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अब प्राइस की बात करेंगे इसके बारे में, ये
तो जो ये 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 जो साइज़ है तकरीबन 14 इंचेस का है, इसका जो एमआरपी है वो 2600 का है।
साइज एंड प्राइस। हम्म
और अगर इसी के अंदर हम ये देखें तो ऊपर वाला जो डिज़ाइन है ये ट्वेंटी इंचेस का डिज़ाइन है और इसका एमआरपी जो है थर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है।
ओके
इसमें इस वाले डिज़ाइन में आपको बॉटम ट्रे भी साथ में आती है।
ओके
तो कुछ कुछ डिज़ाइन है जिसमें हम बॉटम ट्रे जो है साथ में कॉम्प्लीमेंट्री देते हैं। तो इसके अंदर जो साइजेज अवेलेबल हैं इस वाले प्लांटर की, तो हमारे पास तकरीबन तकरीबन इसमें पाँच अलग अलग साइजेज हैं।
ठीक है।
टेन इंचेस से स्टार्ट हो जाता है, ट्वेंटी फोर इंचेस तक जाता है।
हम्म हम्म
तो हर प्रोडक्ट के अंदर अगर आप मतलब कि सीक्वेंस में लगाना चाहते हैं या उसकी फैमिली के अंदर लगाना चाहते हैं कि मतलब कोई कॉर्नर ऐसा जहाँ पे छोटा पॉट लगेगा पर एक जगह ऐसी है जहाँ पे बड़ा लगेगा, तो आपको हमारे पास हमारे पास तकरीबन हर प्रोडक्ट के बहुत से मल्टीपल साइजेस अवेलेबल मिलेंगे, ताकि आपका एक घर में एक ही जैसा प्रोडक्ट पर अलग अलग साइजेस में लग जाए।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। अभी जैसे लोटस के लिए एक बार ये निकाल के दिखा देंगे।
जी जी। तो ये लोटस जैसे जिन्होंने लोटस ग्रो करना होता है इसमें होल नहीं देते हम, और इसके अंदर आप लोटस ग्रो कर सकते हैं।
हम्म
ये 15 इंचेस का है, इसका जो एमआरपी है वो तकरीबन सेवन हंड्रेड रुपीज़ का है।
हम्म
इसकी लाइफ आपको मैंने बताया पाँच से सात साल है। तो अगर सात सौ रुपये में आपको कोई प्रोडक्ट मिल रहा है और उसकी लाइफ सात सात साल की है तो आपकी, आप समझे उसके कितना आपने आर ले लिया, <laughs> ठीक है।
हम्म हम्म
और मेरे ख्याल से आप इसके अंदर दस सीजन पंद्रह सीजन आप लोटस ग्रो कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म ओके डन।
तो ये
किचन गार्डनिंग के लिए भी इसको ले सकते हैं, जैसे आप स्पिनच है, कोरिएंडर है, फिलहाल है ना ये।
हाँ जी, तो ये मतलब कि उस जैसे आप किचन गार्डनिंग या टेरिस गार्डनिंग करना चाह रहे हैं तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए कि इस टाइप के प्रोडक्ट लें जिसके अंदर अच्छी तरीके से इसकी रूट ग्रो हो सके और प्रॉपर डेप्थ ज़्यादा होनी चाहिए और थोड़ा सा वैसा रहना चाहिए।
जी। हम्म अच्छा। अच्छा, डेप्थ ज़्यादा होनी चाहिए। ओके।
तो इसके अंदर आप पटाटो ग्रो कर सकते हैं, स्पिनच ग्रो कर सकते हैं, कुछ हमारे स्पेशल डिजाइन है जिसके अंदर आप गाजर और मूली भी ग्रो कर सकते हैं।
हम्म अच्छा, आजकल तो हाइब्रिड आ रहे हैं सीड्स बहुत सारे, तो आप अगर जैसे लो जितने क्रीपर वाले प्लांट्स हैं जैसे लौकी है, तोरई है, वो भी आप उगा सकते हैं ना।
जी जी बिल्कुल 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 जी जी जी, वो सब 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 ग्रो कर सकते हैं इसके अंदर। तो टेरिस गार्डनिंग में तो बहुत अच्छे तरीके से यूजेबल है।
चलिए ठीक है। ये जो आपने दिखाया सर, ये क्या प्राइस है इसका?
हाँ, इसका एमआरपी जो है ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़ का है।
उसका जो नेक्स्ट है वो वाइट में वो?
आ, ये ट्वेंटी फोर इंचज़ के अंदर है। आ, इसमें आए तो ये फोर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ का है। इसके अंदर व्हील भी दिए हमने। जब आप इसको भर देंगे तो आपको कैरी करने की जरूरत नहीं होगी, बस आपको इसको आ, थोड़ा सा स्लाइड करना और ये अपने अपने आप मूव करेगा।
अच्छा। ओके। अरे वाह, वेरी नाइस।
जी।
और ये ऊपर जो है?
आ, इसका जो एमआरपी है वो फोर्टी वन हंड्रेड रुपीज़ का है।
ऑल राइट, चलिए ठीक है, done.
जी
We'll go to the next one now. ये सारे क्या रेंज के मेरे फेवरेट है ये, I like this for the black and जो टेराकोटा कलर है, ये क्या रेंज का है?
जी हाँ जी, ये ये तकरीबन ये एफआरपी के हैं। इसका एमआरपी जो है वो थ्री थाउजेंड रहने वाला है। थोड़ा सा प्रीमियम रहता है, अच्छी क्वालिटी देते हैं, मतलब क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हम कभी भी।
हम्म राइट, चलिए let's go to the next one.
ji जी
आगे अगला देखते हैं।
This is little impossible to actually talk about every single plant. हर एक प्लांटर के बारे में बात करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी uh, अगर हमें और प्लांटर्स के वेरिएशन चाहिए तो क्या प्रोसेस है उसका?
जी। आ, मैं आपको एक मतलब कि ई कैटलॉग का लिंक दूंगा, आप हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे।
जी। हाँ हाँ।
ई कैटलॉग में तकरीबन आपको सारे प्लांटर मिलेंगे, वहाँ पे एक फॉर्म भी मिलेगा, आप उसको फिल करेंगे तो आपको घर के लिए चाहिए या रीसेल करने के लिए चाहिए तो आप उसको फिल कर दीजिए, हमारी टीम आपको Contact करेगी और पूरा गाइड करेगी कि ये प्लांटर्स आपको कहाँ मिल सकते हैं।
विद प्राइस? अच्छा। हम्म हम्म। हम्म
हर एक का एमआरपी ऑलरेडी मेंशन होगा।
जी।
प्राइस का थोड़ा वेरिएशन हो सकता है क्योंकि हम यहाँ पे एक्सपीरियंस सेंटर में आपको थर्टी परसेंट दे रहे हैं तो कहीं जगह पे थर्टी परसेंट नहीं मिलेगा, पर अवेलेबिलिटी मिलेगी।
ठीक है, डन।
जी।
एक चीज़ है जो इनिशियली मुझे शुरू में पूछना था आपको कि <clears throat> जो सिटीज़ आपने बताए, कुछ मेजर सिटीज़, दस बारह सिटीज़ के नाम बता दें क्विकली।
हम्म। जी। मेजर सिटी अगर आप बात करें तो Hyderabad, Bangalore, Chennai, मुंबई, Pune, Ahemdabad, Surat, अगर आप मतलब कि नॉर्थ इंडिया के अंदर हर एक जगह, हर एक सिटी के अंदर हम आपको अपना प्लांटर हमारा अवेलेबल है।
हम्म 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 अच्छा। हम्म हम्म ऑल राइट। अब उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी नर्सरी ओनर्स हैं या आगे का प्लान कर रहे हैं नर्सरी के लिए और अपना खुद का डिस्ट्रीब्यूशनशिप चाहिए, तो वो आपसे कैसे Contact कर सकते हैं?
हम्म, हम्म, हम्म। जी। आ, मैंने एक नंबर दिया है, एक फॉर्म दिया है, आप बस हमें Contact कीजिए, हमारी टीम आपको Contact करेगी।
हम्म
उसके बाद जो उस एरिया का जो हमारे सेल्स एक्सपर्ट हैं वो आपको कॉल करेंगे, वो आपके पास विजिट करेंगे, तो आपको पूरा गाइड करेंगे कि आप कौन से प्रोडक्ट लेंगे, कौन सा नहीं लेंगे, किस तरीके से आपको वो करना है, मतलब पूरा हंड्रेड परसेंट गाइडेंस गार्डन सीड की तरफ से रहेगी।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म हम्म हाँ हाँ।
आपको डिस्प्ले में मदद करेंगे, आपकी ब्रांडिंग में मदद करेंगे, तो हर तरीके से आपको सपोर्ट मिलेगा गार्डन सीड की तरफ से कि आप किस तरीके से कोई भी इस बिजनेस को आप स्टार्ट कर सकते हैं।
जी। हम्म All right. I think we are done for the today.
Yes.
And uh, once again, reminding all the Clap TRAP family members that here you find all kind of planters, different sizes, different shapes, for all purposes, floor, hanging. Hanging हमने बहुत ज़्यादा नहीं दिखाए, है ना?
हाँ, पर हैंगिंग, हैंगिंग में भी तकरीबन फोर्टी डिजाइन है, हर तरीके का आपको मिलेगा।
हैंगिंग भी है हमारे पास। Right.
वॉल हैंगिंग चाहिए, आपको कोई बालकनी में लगाना है तो मतलब कि उसमें हैंग करना है, तो हर प्रोडक्ट आपको हमारे पास मिलेगा।
हम्म ऑल राइट, ठीक है।
जी जी।
हमारे पास बस प्लांट्स नहीं है, अदरवाइज गिफ्टेबल आइटम के लिए प्लांटर बहुत अच्छी चीज़ है, वो आप कर सकते हैं।
Yes yes
कॉर्पोरेट सेक्टर्स के लिए और कॉर्पोरेट पार्क्स के लिए हमारे पास बहुत बड़े बड़े प्लांटर्स हैं। हैंगिंग, काउंटर टॉप, फ्लोर, हर तरह के हैं, हर फिनिश में, हर शेप एंड साइज में।
जी
For more details I request all the Clap TRAP family members to get in touch with Gautam ji. Number is being flashed on the screen. किसी भी शहर में, no matter where you are stationed, you can call on the number given on the screen.
yes.
They'll guide you to find the, the, the nearest spot where you can go and experience live, right, sir?
Thank you sir, thank you. बिल्कुल, yes, all over the India, yes.
All over the India. Okay, okay. So more than 1,000 nurseries are there, right?
Five thousand, yes, five thousand.
5,000. Oops. <laughs> Thank you very much.
Thank you, thank you.
जब लोग हो खास तो गिफ्ट भी हो खास। जिसे आप लाइक करते हैं उसे अपनों के साथ शेयर करिए। Garden's Need के प्लांटर्स आपके लिए और आपके अपनों के लिए एक स्पेशल गिफ्ट। Garden's Need, जरूरत भी खूबसूरत भी।
Garden's Need. Add beauty to your life.